उत्तर सोंदार इस जगह को उत्तर सोंदार कहते हैं और यह पर्टिकुलर एरिया को नौलीनी पठार कहते हैं नौलीनी पठार ठीक है और ऐसे एरिया जो है इसको उत्तर सोंदार कहते हैं मिलेंगे फिर जब यहां क्या होगा यह आसमा आएंगे फिर जब यहां जने कैसा होगा समा तो अभी मैं हूँ तितलागर में यह जगा भी काफी सुन्दर है आप देख सकते हैं यहां का दियों यह है बौरहट टी स्टेट यह है बौरहट टी स्टेट की फैक्टरी यह बड़ा साली टी स्टेट और यह है मुक्ताबारी हलकटनी टी स्टेट यहां थोड़ी थोड़ी दूरी परी एक एक टी स्टेट है आप मेरे चैनल में आये हैं आपको बिना चाय पिये कैसे जाने दे सकता हो है ना यह है हापे काटी साड़ी अली तो मैं पहुच गहां सोनारी इस तालाब को रजा पुखुरी कहते हैं पुखुरी यानिके तालाब इस तालाब में बच्चे स्विमिंग सिखने आते हैं यह है स्टेचू आफ मतराम हाती मुरिया यह एक फ्रीडम फाइटर थे मिलेंगे फिर जब यहां क्या होगा यह आसमा आएंगे फिर यह है चराइगो डिस्टिक्स कोर्ट्स असोशियेशन यह जगा भी काफी मस्तर इसके पीछे यह है गैलरी और यह है फिल्ड इसी फिल्ड के बगल में है सोनारी कॉलेज क्या होगा यह आसमा आएंगे फिर जब यहां जले कैसा होगा समा ओ क्या तेरी क्या मेरी औहरा यह है लाचित पर्क यह एकदम पाउन के बीचों वीच है और यहां पर एक बड़ा सा तालाद है इस तालाद को बहुर पुखडी भी कहते हैं यहां थोड़ा सा कंज्यूजन है इसको एक्स्प्लेइन मैं थोड़ी दिर बात करता हूं तो अभी मैं हूँ सुनारी पुखडी में और मेरे पीछे यह है सुनारी पुखडी और उसके पीछे है सुनारी टी स्टेट पुखडी पुखडी जो है वो टी स्टेट के बांडरी के अंदर ही पढ़ता है कुछ लोग कहते हैं कि इसको बहुर पुखडी कहते हैं और कुछ लोग कहते हैं कि वो जो टाउन वाला है वो है बहुर पुखडी जिसको लाचीट पार्क भी कहते है लाचीट उड़ान ले बोर्ड में आपको दिखा दूँगा, वहां पर भी स्वनारी पुखरी लिखा हुआ है, अब पता नहीं, कुछ लोग अलेगला ओपिनियन मिल रहा है मुझे यहां पर, लोगों से जब बात कर रहा हूं, तो कुछ लोग यह कहते हैं, कुछ लोग जो कहते हैं, कुछ लोग ज आसमा, आएंगे फिर जब यहां, जाने कैसा, यह है सोनारी ब्रिज, यह निव ब्रिज है, और वो दूर पे जो दिखाई दे रहा है, वो है ओल्ड ब्रिज, इस ब्रिज से सोनारी पी फैक्टरी भी दिखाई दे रही है, यह है सोनारी टी स्टेट इस्पेंसरी या हेल्थ केर, तो आज यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलते हैं बहुत ही जल्द, और हाँ, चाय पिके जाएगा,